सरकार ने पास्पोर्ट नियमों में बड़ा बदलाफ करते हुए लोगों को रहा देने की कोशिश की है विदेश मिंत्राले के ओर से जाले किये गए नए नियम के अनुसार अब जन्म प्रमाण पत्र जरूरी नहीं होगा इसके अलावा पास्पोर्ट के लिए आधार कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, वोटर आईडी सहीत, कोई भी वेर्द्य प्रमाण पत्र पर अंकित जन्म तीती भी माने होगी आपको बदा ले कि पहले नियम था कि 1989 के बाद पैदा हुए लोगों को पास्पोर्ट बनवाने के लिए जन्म प्रमाण पत्र जरूरी था इसके साथ ये नियमों में कई और बड़े बदलाफ किये गए हैं जन्में अब साधू सन्यासी एकल माता या पिता वाले बच्चों के लिए पास्पोर्ट पर माता या पिता या फिर कानूनी अभिभावक के नाम के इस्तिमाल को मंजूरी दे दी गई है वही सादू सन्यासियों को मातापेदा की बचरायफ ने गुरू के नाम लिखनी की अनुमती प्रदान की जाएगी लेकिन उन्हें कम से कम एक सरकारी कागजात सौपना हुगा विदेश राजय मंत्री वीके सिंग की ओर से खोशत नियमों में उन सरकारी नोकर शाहों के लिए भी प्रावधान किया गया है जो अपने संबंदित मंत्रालियों या विभागों से अनापत्ती प्रवान पत्र हासिल नहीं कर पा रहे हैं सिंग ने कहा कि पासपोर्ट के मामले में प्रक्रिया को तेज करने, उदार बनाने और सरल बनाने के लिए विदेश मंत्रालियों ने कहीं कतम उठाए हैं जिनमें देश के नागरिकों को पासपोर्ट के लिए आवेदन करने में आसादम हो सकेगी